नईम भाई के पास एक बहुत ही खुबसूरत पतंग है हाथ में पहले मैं पतंग आपको करीब से दिखाता हूँ आप यह देखे ठड़े में क्या खुबसूरत काम किया गया है कमानी में वैसे ही फैंसी काम किया गया है और लिखा है वी एम लखनव बहुत बढ़िया जो भी मेकर हैं बहुत शांदार फर्मा और बढ़िया घुटाई बहुत अच्छे मेकर हैं पतंग बहुत अच्छी लग रही है बहुत और सबसे खुबसूरत है आपका यह जो खुबसूरत गिफ्ट है नईम भाई बहुत अच्छा लगाए यह नईम भाई के नाम की पतंग है न यह बहुत बड़ी है बहुत अरे बहुत कुछ हो गा विल्कुल उसका नाम भी विम है विराज नाम है हमारे बेटे का थे बहुत बड़ी है दिखिए विराज आपका बड़िडे था और यह जो तो जैसा मैंने दिखाया हम लोग पहुच गए हैं नईम काईट सेंटर पर और ये नईम काईट सेंटर के ठीक सामने खड़ा वाओं आप लोग देख रहे हैं और लेफ्ट तरफ जो रास्ता जाता है वो बालगन चौराहे की तरफ चला जाएगा और राइट की तरफ देखेंगे ऐसे तो पारस लौन कहीं से भी आईएगा बाला गंच और आए के पास पारस लॉन पड़ता है वो लिखावा है यलो कलर से देखिए पारस लॉन आटो खड़ावा है तो आप लोग पारस लॉन के पास आके नईम काईट सेंटर पर आसानी से आ जाएंगे और अब देखिए नईम काईट सेंटर पर खड़ा हूँ तो सामने की लोकेशन जो है ऐसे एक जर्नल स्टोर है यह सामने डबल स्टोरी घर बनावा है और उधर देखिए अब दुबान पर खड़े हूँगों तो लेफ्ट हैंड की तरफ पारस लॉन दिख जाएगा सारी पतंगों का स्टॉक निकाल के रखा हुआ है आपके लिए कम से कम 20 मेकर होंगे इसमें और क्या पतंगे हैं किस प्राइज में हैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा और सब नंबर वन की चुनी हुई पतंगे अच्छे मेकर बढ़िया पतंग बढ़िया प्राइज होने वा गोल फर में पॉने के लबर्स जो बड़े गोल फर में चाहते हैं कम प्राइज में आप लोग नईम काईट से चुड़ जाईएगा स्क्रीन पे नंबर आएगा बाला गन चौरा है के पास पारस लौन पड़ता है मैंने अभी आपको एड्रस में दिखाया है किसी से पूछ के वहाँ पहुच जाईएगा आप लोग नईम काईट सेंटर पे पहुच जाएंगे और जो पतंगे अभी मैं दिखा रहा हूं इसके साथ ही नईम भीया नमस्कार है हमने सुना है कि कुछ और बढ़िया गोल फर में आने वाले हैं और शांदार पतंगे होने वाली हैं तो लगबग कब तक वह हमको देखने को मिलेंगी सीजन से एक मैना पहले ही तो बहुत जल्दी मैं कोशिश करूंगा कि अगली अपडेट दूँ और उसमें अगर पतंग आईगी तो मैं आपको जरूर दिखाऊंगा कि किस पतंग की वह बात हो रही है फिलाल यहां स्टॉक र अगर पॉना आए तो बता दिए कि जब तक अधी है वह फिलाल यह आप देखिए अधी पतंग है मीडियम फर्मा है और लोकल लखनों की पतंग है जी काली मिलेगी या और भी कोई कलर है और नीली भी मिल जाएगी नहीं भाई कितने की मिलेगी यह मिलेगी तेरा रूपाय की जी चलिए तमने भी आती है अभी आई के तो बिक गई है आपके पास बारह रूपा बियारा भी आती है जी लेकिन एक चीज़ हमको बताइए बारह और ग्यारा तो ठीक है मिल जाएगी लेकिन हम यह जाना चाहते जिसे अच्छे खिलारी की चुरूत कहा से होती है अच्छे खिलालीओं के हसाब से पतंग जो है कितने प्राइस से शुरू होगी तरीके से बनाना किस तरह से उडाना उसको बिल्कुल अच्छी बात है तो देखिए एक बढ़िया बात फिर हमाई जो है नईम भाई ने जानकारी आप लोगों के लिए बढ़ाई है कि पतंग कोई भी लिए लेकिन उसको पहले उड़ाने से पहले पेंच लड़ाने से पहले पतंग की तैयारी होती है पतंग आप कोई भी ले लिए आप किसी भी उस्तार के ले लिए हलकी सी अंदर वहार आती है उसको आप करना पढ़ता है कोई भी खिलाड़ी होगा हलका सा कुछ ना कुछ को करना बढ़ेंगा एक दिन हम कोशिश करेंगे कि नईम भाई ने जब ये जिकर छेड़ा है तो मैं नईम भाई इसे पतंग की तैयारी का पूरा एक वीडियो आपको बना के दिखाऊंगा कि कैसे क्या क्या करना चाहिए एक पेच लड़ाने मैच में जाने से पहले आपको जी चलिए अगली पतंग पे हम लोग आते हैं मुरादबाद की अद्धी है और थोड़ा सा अच्छा बिना स्टैम वाले नाजीम पडियाल थोड़ा सा लंबा फर्मा है और अच्छी खुबसूरत पतंग लग रही काफी सफाई है पतंग में और मौसम नमी का है तो इस समय अगर पतंगों में हलकी सी सुकड़ा ना सकती है जोल दिखाई दिये जा सकता है यह पतंग काफी बिल्कुल बिना जोल के बिल्कुल साफ पतंग लग रही है कितने की है यह पंदरा रूपए की है अभी आपने पहली पतंग जो दिखाई थी तेरा की थी तेरा से काले पत्ते में मिल जाएंगी और ये फिलाल नीली पतंग जी बहुत बढ़िया अच्छा पतंग बदल गई है वो नाजीम थे बिना स्टैंप वाली ठीक है कोई बात नी मिक्स चलेगा ये फिर लखनों की पतंग है और ये मेरट स्टाइल पे इन्होंने ये क्या कहते हैं इस स्टार बनी वी पतंग है और ये मीडियम का फर्मा है जी खीचने वाले खिलाडी चौदा रूप है तेरा चौदा पंदरा तीन रेट की पतंग दिखाई है और इसमें आपको तौफल भी मिल जाएंगी ये डिजाइन मैं आप लोगो को इसलिए दिखाता हूँ ये देखि हटाना चाहेंगे तो हड भी जाएगी कुछ लोग छीलते हैं शायद इसलिए कमर नहीं लगवाते हैं और इसमें थोड़ा सब बच जाते हैं और देखिए सब लोग अलग खिलाडी तो जैसे मैं हर बार कहता हूँ कि आपको मांजे का धरना अलग होता वैसे पतंग भी जो है कुछ लोग हमने देखा हैं नीचे की तरफ चीलते हैं इसलिए वो लोग बिना कमर की पतंग पसंद करते हैं अगर आप नहीं चीलते हैं तो पहर आप कमर वाली पतंग ले सकते हैं कितने की है ये आप चौदा रुपए की पतंगे मैं इसलिए दिखाता हूँ कौन सा डिजाइन है कौन सा आपको पसंद आएगा आप लोग स्क्रीन शॉट लेके नईम काइट से बात कर लिएगा स्क्रीन पे नंबर आएगा और वो पतंगे मुरादाबाद के राजा की है रा काला कहां लगा है ये देखिए वही पतंगे जो है सब काले और नीले दोनों में लगी वी है बाकी अंदर बॉक्स में है बहुत सारे मेकर आपको देखने को मिलेंगे यहाँ भी आप देख रहे हैं सब यह आप लोग के लिए दिखाऊंगा क्या नाम हैंका शरीफ काइट संटर बॉरादाबाद के मेकर है और चप नहीं कहेंगे इसको चपी कहेंगे टेरियाली कहते हैं अच्छा चलिए चप कहे रहे हैं हमको भी जादा जानकारी नहीं इसके डिजाइन के बारे में जो है चप पतंग है अद्धी है थोड़ा सा च प्राइजिंग आप लोग जरूर इसलिए मैं पता रहा हूं देखिए कि बहुत हाई प्राइज में जानी की जरुवत नहीं है और कम-कम प्राइज रॉयल शहजाद के नाम से पतंग आती है मुरादाबाद के मेकर हैं और नईम भाई जब अच्छे खिलानी है तो मैं ये जरूर जानना चाहूंगा आखिर में प्राइज बताईए इसका क्योंकि बहुत सारे मेकर की पसंद आती है लग-अलग फिलाल हम थोड़ा सा एक आइडिया लेंगे कि अगर एकदम से निकालना हो तो बंटी बढ़िया मेकर हैं बंटी भाई के बारे में कुछ नहीं पता ना स्टैंप लगावा है बंटी भाई का और देखिए पतंग की स हैं जुड़े रहिए आप लोग नीचे लाइक का बटन है उसको जरूर दबाया करिए प्लीज आपसे रुक्वेस्ट है कि लाइक का बटन दबाने के बाद ही आगे बढ़ियेगा अर्यन काइट मेकर हैं पापा दीब कुमार के नाम से मोहराती है और कम उम्र में बहुत कम हैं इनकी अभी और बढ़िया काम सीख गए हैं क्योंकि उस्ताद हैं दीब कुमार फर्मा देखिए कितना बढ़िया है बड़े फर्मे की अद्दी गोल फर्मा बिल्कुल और शायद एकी फर्मा यूस करते हैं बहुत अच्छा देखिए क्या खुशूरत पतंग बनाई है बहुत बढ़िया और दीब कुमार आप लोग देखिए मैं कही सारी बार करते हूं इनका अगर आपको देखना हो वीडियो तो आपको उस्ताद दीब कुमार के विदियो में यह पिछले चाइनल के पीछे वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा और किसी भी रेंज में आप लड़ा सकते इसको बिल्कुल करेट कह रहे हैं 16 रुपे के अकॉर्डिंग जो पतंग दी है इन्होंने बहुत बड़िया खुर्सूरत पतंग है और किसी भी रेंज में ले जाईए आप देखिए रंगीन पतंग की बारी थी इतनी देर से मैं रंगीन का लवार हूँ तो मुझे मैं चारा तर सबसे पहले ये पतंग दिखाएं लेकिन नहीं भाई अभी रोक रहे थे इस पतंग को फाहीम बबलु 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 काइड मेकर है फाहीम के नाम से बहुत अच्छे पतंग मनाते हैं मुरादाबाद में सत्तरा रुपए कुछ नहीं कहना पतंग बहुत अच्छी होती बबलु भाई की पलेन भी मिलेगी अच्छा दंगीन भी है पलेन भी है ओके इस यह आर्बी बारा बंकी है और राम बाबू के नाम से हैं और इनके बेटे आजकल नीरज बढ़िया काम कर रहे हैं और जो इनकी मम्मी है देवी वो भी काफी सहयोग करती है सब लोगों मिलके बनाते हैं और आरबी का भी आप चाहेंगे तो मेरे वीडियो चैनल पे मिल जाएगा बढ़िया खुबसूरत प पतंगे दिखा रहा हूं सबद्धी 17 रुपए में मिलेगी आपके पास आरबी के लवर्स जो होंगे वो लोग आप लोग नईम भाई को फोन कर लिएगा मुझको मत पोन करिएगा तो मुझे प्लीज मत कॉल कियेगा आप लोग नईम भाई को कॉल करिएगा और यह पतंग कर लिएगा और इस्क्रीन पर जो नंबर आएगा वहां पहुत के कॉल कर लिएगा साजित चुन्लो साजित वर्फ चुन्लो काफी देखिए जितने भी मेकर हैं आजकल अगर अच्छे मेकर होंगे तो वो सब अपनी कारीगरी दिखा रहे हैं और देखिए खुबसूरत फरमा बनाया है इनों ने छोटा थोड़ा सा फरमा है लेकिन बहुत अच्छा फरमा है जी अठारा रूप है और जब अच्छा काम करेंगे तो डिमांड होगी और तभी नाम होगा तो प्लीज आप लोग ध्यान दीजिए के हर चीज़ पे थोड़ी मेहिनत करिए जो पैसा ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग पतंग में काम होना चाहिए माजो में काम होना चाहिए आसिफ रह्मान और यहां भी एक स्टैंप होगा जी 19 रुप है हलका सा अंदर की तरफ कट है चील काट है तो खीच के लवर्स के लिए हिजाब से बनाई गई है दोनों पतंगे हैं बहुत खुबसूरत फर्मा अधार इनके नाजिम है और फर्हान काइट मेकर हैं और काफी सारा स्टॉक इनका रहता है यहां पे मैं कई बार देखते रहता हूं आता रहता है इनका तो इस टौक तभी आता है जब डिमांड होती है जब आप लोग डिमांड रखते हैं मांगते रहते हैं उनकी पतंग तभी मंगाई जाती है लगातार। कितने की है यहीं? 16 रूप है कम प्राइज है पतंग अच्छी है कफी नाम है इनका जाना माना नाम है तबरेज भाई के बारे में कुछ कहना नहीं है तौका पतंग है लाल खुशूरत और तौके में भी देखिए थोड़ा कटिंग के साथ डिजाइन रखा गया है इन सब की जरुबत नहीं होती पतंग उलके जाती है लेकिन फिर भी मेकर अपनी तरफ स सब मिलेगा तबरेज की पतंग है मुरादबाद के कितने की मिलेगी यह वैसे अगर कोई लेगा तो 16 रुपाई की है अगर 100-200 ज्यादा प्वांटिटी में लेगा तो पैसे कम हो जाएंगे क्वांटिटी में उठाएंगे तो प्राइस थोड़ा कम हो जागा नहीं तो 15 रुपाई में आपको तबरेज की अद्धी मिलेगी और नहीं तो 16 रुपाई मुरादबाद अच्छा फर्मा है इनका छोटे में गोल फर्मा रखा है काफी और बढ़िया पतंगर है मांग बनाई ये खुशूरत पतली मांग है जी फर्म सत्रा रुपाई अभी तक आप बहुत महेंगे में नहीं गए हैं सबसे अच्छी बात हमको यह लग रही है आप लोग देखते वे ठक रहे होंगे आप इत काइट मेकर है और यहां मेकर नहीं खतम हो रहे हैं आप यह देख लिए बहुत बड़ा स्टॉक है बहुत बढ़िया साफ खुशूरत पतंग बहुत बढ़िया अगर मौसम अभी मौस्चर नहोता तो पतंग बिल्कुल एक नंबर की आपको लगती बहुत ही बढ़िया कितना प्राइज है बहुत बढ़िया खुशूरत जी बिल्कुल दामोदर वाला फर्मा रखा है वैसे ही फर्मा ही है बिल्कुल सेम उनी का ही फर्मा है तो कितने की है दामोदर आप लोग जानते हैं लगबग हमें लगता है 35 के आसपास पतंग होगी उनकी और ये 17 रुपए में आधे रेट में मिल जाएगी सेम फर्मा है पतंग का बाकी आप लोग उड़ाईएगा और प्लीज अगर आप लोग कोई भी पतंग या माजा नईम काइट सेंटर से मंगाते हैं ले जाते हैं उड़ाते हैं तो कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर बताईएगा कि पतंग कैसी थी और जितनी पतंगे मैं दिखा रहा हूँ अगर आपको इसमें से कोई पतंग के लवर हैं तो कमेंट करके वो भी बताईएगा कि आपको कौन सी किसमेकर की पतंग पसंद आती है फिलाल एफम मुरादाबाद बहुत बढ़िया साफ फर्मा और थोड़ा खीच के खिलालियों के साब से चोड़ा सीना ओ नीचे थोड़ा सा वैसे कर दिया गया है बहुत बढ़िया फरमा है सत्रा रूपए पतंग बहुत अच्छी लग रही रही है पत्ते का जो है वाइट पत्ते पे खुबसूरत पतंग है और ये पिंक इसकी नीली की लगी हुई है अच्छा उसी में ही नीली मिल जाएगी काले के साथ कितिने सारे आपने तो हमें लग रहा है बहुत मेकर दिखा दिये है और मेकर अभी अद्धी के खतम नहीं हो रहे है नवाब साबरी इतने की है सत्तरा रूपए की ठीक बिलकुल अच्छी पतंग है ये देखिए सबसे ज़्यादा डिमांडिंग पतंग है और बीच में यहां पे भी एक स्टैंप होता है बहुत बढ़िया खुबसूरत काम दिख रहा है इतने मॉस्चर में भी पतंग बिलकुल साफ लग रही है बिलकुल कहीं मॉस्चर नहीं पकला पतंग ने बहुत बढ़िया खुबसूरत गाइस पता चले 19 रुपए की है अभी तक कि हमको हमाई हिसाब से अकॉर्डिंग पतंग बहुत अच्छी मिली है अब अध्धी का हमें लग रहा है पढ़ाओ खतम हो रहा है यहां पे आकरी है अजीम भाई मुरादाबाद यह चोटा फर्मा है यह चोटा फर्मा आपको फड़ेगा बेस उताएका यह चोटा फर्मा आता है वो फड़ेगा आपको तेस उताएका दो फर्मे पे है अधी ही दो फर में पे है अजीम भाई की और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग जितने भी लवर्स हैं हमारे प्लीज इस बात को ध्यान रखा करिये मैं हर बार कहता हूँ शॉप का चैयन करना मत भूला करिये एक सेकंड बस नहीं भाई प्लीज आप लोग इस बात को ध्यान दिये कि यही अजीम भाई की जो पतंगे है मोहर लगा के आपको डुब्लिकेट पतंग मिल सकती है तो आप लोग कोशिश करिये जहां ओरिजनल है जी फिलाल ये तो कंकववा लग रहा है अधी लगी नहीं रही है काफी बड़ा फर्मा रखा है बहुत खुशूरत पतंग है बाई कितने की है आपके बास पूरी खक्ता से लेता तो पढ़े आगे साड़े तीस की या साड़े तीस तीस की भी मिल सकती है अगर ये जितनी पतंगे रखी है वो सब लेंगे और नहीं तो चौबिस रुपए की है फिलाल बहुत खुशूरत सफाई और बढ़िया पतंग लग रही है फर्मा भी बहुत अच्छा है जी बिल्कुल इसको अद्धी कहना ही वो है कि ये पौने में आप लड़ाएंगे तो बिल्कुल बढ़िया काम करेगा और चोटे मोटे जो हलके पौने उनसे बहुत शांदार काम करेगा जी बिल्कुल दिखाईए कि भूल गए तो दिखाया जाएगा उसको ये रामपूर के मास्टर है अच्छी का स्टॉप मेरे बहुत रहता है रामपूर के मास्टर सहाब है इनकी भी पतंग यहाँ पर मिलती है पढ़िया देखिए भी पतंग काफी अच्छी लग रही है यानि अभी कुछ ऐसे मेकर होंगे जो बच जाएंगे अभी कितने किये यह सोला रुपए की रामपूर के मास्टर सहाब और भी पतंगे लग रहा है छुट गई है अभी सबद्धी पूरा कलेक्शन खतमी नहीं हुआ है बहुत ज़्यादा कलेक्शन है और ऐसे ही कौन है राइसुदिन मुरादाबाद राइस राइस काईट मेकर मुरादाबाद बढ़िया फर्मा बढ़िया पतंग होती है राइस भाई की और ये देखिए दो तरह के स्टैम्प लगाते हैं एक उर्दू में एक इंगलिश में इनके दो फर्मादें लंबा ए ये गोल वाला कितने का है गोल 14 रुपए का आप लोग प्राइजिंग सुनिए हमारी बाद के राइस भाई की जो गोल फर्मे की पतंग है वो 14 रुपए की है और लंबा कितने का होगा तेरा रुपए का होगा तो प्राइज हम मैं इसलिए कोशिच करता हूँ अलग अलग तो आप लोग प्लीज आप लोग प्राइज जरूर सुनिएगा 14 रुपए में बहुत ही रीजनेबिल प्राइज है रही स्काइट मेकर की पतंग का गोल फर्मे की अद्धी जी अब आपको बता देट पेस्ट पतंग कोन सी है चलिए तो ये है नईम भाई की पसंद एफम म पतंग बहुत पसंद है ये क्या नाम है पताईए ओके शुबम भाई की पतंग मैं दिखाता रहता हूँ अगर हमको उड़ानी होती तो मैं अब आपने पता ये तो मैं भी बता दू मुझे ये पतंग बहुत पसंद आती है पाहीम रॉकट की और दूसरी जो आपने बड़ फर्माम को दिखाया है अजीम भाई का बहुत बढ़िया खुबसूरत पतंग है थोड़ा रेंज में ले जाएंगे तो बड़ा मज़ा आने वाला है जी अब इसका मतलब ये नहीं है कि जितनी आपने जो पतंगे दिखाईए हैं हमको वो नहीं अच्छी है सब अपनी जग अपने